शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अरे बीना कि अचारब साब को खाजी केसे शुरू गई वो लड्डो में कही विष्टो ने मिलावा था हमें तो बिल्कुल भी समझ नहीं हा रहा है कि वो जो शिर्ची के भगता है थे उने में जब लड्डो खाया तो उनका करह मेला कैसे पर गया हमें तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है दर्फो गुडिया ठीक है हम जा रहे हमें बहुत काम है अपना वादा भूल गहें किया हम जो तुमसे कहेंगे वो तुम्हें मानना पड़े या और वैसे भी तुम हमाये साथ खेलने के लिए यहां आ Опब करने के लिए नहीं तो चलो खेलते हैं हाँ, यह वाद है, मैं वाद हुआ. हम इसे मन्ना करेंगे, तो यह मानेखत्तो नहीं, खेलना है पड़ेगा. ठीक है, तो चलो, चुपन-चुपाई खेलते हैं. चुपन-चुपाई? तुम अपनी आखे बन करो, और दस्ता गेंती करो. ठीक है, एक, दो, तीन', चुप, चेटिन करें, वाप्य सेकाँटिन करो. कहाँ वे, आइएए? गहावे आये. जी पड़ी, वह विल्ली में, हम बंटी को गहाड़ूँड़े. बंटी! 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 यहाँ पर भी नहीं है, उरे घर में ढून लिया. पता नहीं कहाँ चलागे है, बंटी? अब सिरफी एक ही कमरा बचले. उन गुस्से वाली आंटी का. वह में जाने से तो बहुत डर लग रहे हैं. पर क्या करें? जानने तो पड़ेगा. हिम्मत करके जाएंगे. अब आएगा मल्ला. यह मा के रूम में गईया, बचेगी नहीं? बंटी? बंटी? पाओ, जूम्. चल्दी-चल्दी, बहार निकलो. अगर तुमरी मानुया में देख लियाना? तो यह में पुहार डाटेंगी. बंटी? शरूर यहाँ पर होगा. बूँ. आएज़ छुट्बूूू। अएज़ लड़ो तो थे यह अज़िया, जूबू। अएज़े लड़ो तो प्रूसोई में थे. उसे ही लड़ो तो फसो ही में थे. ऐसे? जादी को बताने ही होगा. जादी? क्या हुआ? आप तीक तो हो ना? आपके तबित खराब लग रही है. बेटा, वो शुगर की बीमारी है ने, तो कभी-कभी चक्कर आजाते हैं. यह सुब चिंदा की वज़े से हो रहा है. यह तो बिना बहुरिया की आलत और उपर से तुने वह बोलेनाथ के भगत की बात की, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि यह सब कैसे हो रहा है? अरे लटू मैंने खुद अपने हाथों से बनाय थे? तादी, आपको पता है हमने क्या देखा? क्या? तो एक जैसी बन्नी है? क्या? क्या कहते हैं यह तु? हम कहते हैं, जैसी लडू के बन्नी रसोइ में पड़ीती, वैसी लडू के बन्नी वो गुस्से वाले अन्ट, हमारा मितलबे, चंद्रा अंटी के कमरे पड़ीती. हमने अबी देख़्ा. कहीं असत महीं कि चंद्रा भुखुरिया ने लड्डू बदल दिये थादी हमें समझ आगे है कि जो लड्डू चंद्रा अंटी ने पीना अंटी को दिये थे उसमें जहर था अभी वो बोले नाल बोले नाल नाल गुरिया यहां बैट के हमारी इमा पर जूटे जूटे इल्जाम नगा रही हो अभी जाकर मा को बताते हैं रुको तुम मा अरे बंटी रुको तुम मा अरे बंटी रुक जो यह कल की आई वी लड़की के इतनी हिम्मत कि हमारी चंद्रा पर जूटा इल्जाम लगाया पानू समझने की कुशिश करो एक जैसी दो बंटी लड़ो की घर में कैसे आई और एक मैनी चंद्रा बहुरिया के कमरे में कैसे पहुंची अम्मा तुम अपनी बहुरिया पे सवाल उठा रही हो यह जानते हुए भी कि वह कितना ख्या लगती है तुम लोगों का तुम्हारे बारे में सोचती है तुमको सरम नहीं आती ऐसी बाते करते हुए नहीं बोलने दीजे इने हमें भी तो पता चले कितना जहर भरा इनके मन में हमारे लिए आप हम्मारे बारे में ऐसा सोचती हैं अम्मा जी कि हम किसी के बच्चे की जान ले लेंगे एक पच्चा जो पैदा नहीं हुआ है उसको जहर देंगे अम्मा जी आप ये कर दो चोड़ दी हमने रही बात लड़ू की तो वो लड़ू हमारी माने भेज़ेते हमारे माई के से बीना के लिए क्योंकि बीना की सगी मा नहीं है लेकिन हमारी माने ये नहीं सोचा होगा कि वो लड़ू हमारी जान बनाएंगी और आप सब मिलके हमारे ओपर इतना बड़ा इल्जाम लगा थेंगे पता पड़ गया ला सब को सच तुम लड़ा अब अज़े हमारी चंद्राभावी इतना सब करती है हमारे लिए कंसके लिए इस घर के क्या कुछ नहीं किया इनों इसके भावजूत भी हम ऐसी सोच रखती हैं के लिए माने ची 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 तो आपको तो वैसे भी कुछु भी कहते हैं क्या कहें हम हम तो जो सच है वो सामने लाने की कुछिश कर रहे हैं अगर लट्टू में जहर नहीं होता तुम बीना बहुर्या बेहुष कैसे होती और वो बोले नाच जी के भग्त जिनको श्रावनी ने लड्टू खिलाया उनका गला नूला कैसे पड़ता जूट बोल रही है लड़की उन लड्टू की वज़े से बीना बेहुष नहीं हुई थी बीना बहुष इसलिए हुई थी क्योंकि इसने सुबह से कुछ खाया नहीं था कम जोहरी के कारण उस लड्टू की वज़े से नहीं और आपने देखा था उस भोले नाच जी के भत्त को नहीं ना कल की आई हुए लड्की उस पर विश्वास है आपको हम पर नहीं नहीं अब जूटने बोल रहे हैं मारा विश्वास कीजिए वह लड्टू का कर भोले नाच जी के अको खासी आई अब हमें कुछ नहीं सुनना और कोई हमारी चंद्रा पर एक भी सवाल नहीं उठाएगा नहीं बलकि यहां बात हमारे होने वाले बच्चे की है और हम यह जानना चाहते हैं कि आखिर उस लड्टू में कुछ मिला है या नहीं तुम यह कहना चाहते हो कि चंद्रा ने मा के बनाएवे लड्टूों की जगे वो जहर वाले लड्टू रक्ष ती है ताकि बीना के पेट का बच्चा गिर जाए तुम से कम हमें तुम से अमीद नहीं थी अपनी मा सवान भावी के ओपर तुम यह सोच भिछा रखते हैं भाईया आप गलस सोचते हैं हम सब इतना कह रहे हैं कि हमारे होने वाले बच्चे पर कोई खत्रा ना हो इसलिए हमारा यह जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर उस लड्डू में कुछ मिला है या नहीं भावना अंदर जाओ और बर्नी लेकर आओ जिससे बीना ने और उस शिवजी के भक्त में लड्डू खाये थे बीजे भी अब पैसल होगा कि आखिर इन लड्डूों में कुछ मिला हुआ है या नहीं अब दूद का दूद और पानी का बानी होगा लुको इसकल किया हुई लड्की ने हम पर इतना बड़ा इल्जान डाल दिया इन लड्डूों में हमें जहर मिला है पीना के बच्चे को किराने के लिए अब यह लड्डू तुम नहीं यह लड्की काएगी अब भूरिया यह क्या बोल रही हो तुम नहीं चोटी सी लड्की जहर वाला लड्डू खाएगी नहीं यह लड्की ही यह लड्डू खाएगी जहर वाले और अगर इस लड्की को कुछ हुआ ना तो सरत पुलिस बिल्वाना और हमको जेल भिजवा देना चन्हाई क्या रही हो तूम? बिल्कुल सही बात कर रही है, का गलत बात की हमें? इस गर में हमारा अपमान हुआ है आज तक हमने जो कुछ भी किया, उसका सिला हमें ये मिला है हम डरते नहीं किसी से, क्योंकि हम कुछ गलत किये नहीं डरे वो, जिसके मुह में राम और बगल में चूहरा हो ठीक है, अब ये लड़की लड़ू खाईगे अभी काभी पता चल जाएगा किस लड़ू में मिलावथ है कि नहीं बानू नहीं इस महसुम बच्ची की जान जोखम में क्यो डाल रहे हो? वाव माजी वाव अभी तो गुना साबित भी नहीं हुआ और आपने हमें गुनेगार साबित कर दिया इचनी नफरत कहां से आगई आपके दिल में हमारे लिए काव हम कह रहे हैं खाओ लड़ू अगर ये लड़ू खाकर हमारा घला भी नेला पड़ गया तो पापा के लाज के पैसो के लिए मुझे ये लड़ू खाना पड़ेगा अगर फैसो ऐसमया झाली ये लोज़ तो झाली जो गया ना सामित? दूद का दूद पानी का पानी जिस जहर वाले लडडू से पीना बेहोस हो गई थी पोलेनाथ के भग्त उनका खला नीला पढ़ गया था लेकिन ये लड़की वैसे की वैसी खड़ी है सही सलामत हो गया भरोसा आप लोगो कि हमारी चंद्रा ने लडडू में जहर नहीं मिलाया था ये लड़की ने हमाई चंद्रा पर इतना बड़ा इल्जाम लगाया है जल्दी जल्दी इस बरनी को बदल देते और ना हमारी बेहना काम तमाम हो जाएगा अभी पता करते हैं ना का दूद का दूद पानी का पानी है है दिया बीरेन बापु तो यहां है भी नहीं तो यहीं वो बरनी है जिससे बीना भाबी को लडडू दिये जाते है और यह वहीं लडडू है जिसमें हमारी प्यारी चंद्रा भाबी ने जहर मिलाया है अब हम लेके जाते हैं बाहर है दिया और इगनर जहर बाला बरनी तो हमारे हाथ मेरे तो तो डुबलिकेट लेके गई है देखो हमें पता है तो हमारे पीछे पड़ी हुई है लेकिन फिर भी हम तुमारी कोई मदद नहीं कर पाए उसके लिए हमको माफ कर देना उका है ना कि अगर अमारी बैन का राज खुल गिया तो हमारे सर के उपरी जो सूने कच्छत है उच चला जाएगा पता नहीं कौन से करम किये थे जो आज हमी ये दिन देखना पड़ रहा है ये दिन देखने से पहले हम मर क्यों नहीं गए इस घर में हर किसी को हमने अपने से पहले रखा है हर किसी की ख्वाईचे हमारी ख्वाईचे से उपर थी इन जालों में आपने क्या कमी छोड़ी अम्मा जी जवाब दीजे क्या कमी छोड़ी सास नहीं दी हमारी हमारी माती जेवा की आपकी पिताजी की इतनी नवरत कहां से लाई कहां वकत मिल गया आपको अरजरत्तुम सक उवा तुमे लड़ू हमने जहर मिलाया जब से में पता चलाए कि बीना मा बनने वाली है कोई कमी नी छोड़ी हमने सब को कह दिया कि हमारी बीना के जितनकी में इतने सालों बाद खुशिया है कोई कमी मत छोड़ना कोई भी और उसके नतीजा हमको ये मिला भी बावी बस बस ओ गया मौट ओ गया अब हम सहीma हम इसंब में नहीं रह सकते हैं अरो अरे। इस काव बूलगई ती इन महल छोड़के फिरसे छोपड़े में रहने का हिराता है काव अरे जाब के जाद हम नहीं नहीं चंद्र आसकते जेओ पHH दिवाब, तुम यह घर छोड़के नहीं जाओगी, तुम ही तो इस घर की नीव हो, तुमने इन सब को जोड़के रखा हुआ है, तुमने सब को गलत साबित किया है, तुम नहीं जाओगी, अगर इस घर से कोई जाएगा, तो है यह लड़की बानु क्या करें तुम, शैद श्रमनी से कोई गलती हो गई होगी, कोई कलत फैम ही होगी, बस अमा, बहुत हो चुका, अब हम जो कहेंगे वो होगा, आमा, बानु भी आ बिकुल ठीक कह रहे हैं, दिलिप काका, इस लड़की का समान ले के आओ और निकाला अजर गर से बाहर, कल कि याई लड़की ने घर में तमाशा खाड़ कर दी यह, नहीं हमें मााफ कर दी घिजी, हमें घर से मत निकाली, अब कहा जाएगे, कहा रहेंगे, भी आखा में पैसो की बहुत सरूरत है, अइसा का हो गया जो इतना लाला चाह गया तुम्हारे मन में पैसो के लिए हाजकल के बच्चे बस बहुत हो गया इपना समाम ले निकल रुखो अरिच्छन्त अविलिगे नहीं? नहीं, हावारा दिल इतना कट्टोर नहीं एक मासू मुस्पच्ची को गरसे बाहर निकालते उसके सर से छट्स छीव ले यह हमने देख सकते और सिकायत हमको इससे थोड़ी ना है सिकायत हमको इन सबसे है कोई और इल्जाम नगा देते ना भालू चलता था एक अजन्मे बच्चे को गिराने का इल्जाम नगा एपकी अम्माजी ने अमपर परायों से क्या सिकायत करें की देखा तुमने चंद्रा चाहती की तुम इस घर मेरा हो कितना बड़ा दिल है इतना सब कुछ करने के बाद भी तुमको माफ कर दिया लेकिन हम कर नहीं पाएंगे खबरदार हमारी आखों के सामने मता रा तू क्योंकि हम तुम्हें माफ नहीं कियें समझे तुम क्योंकि हम तुम्हें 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 कि अपटाने के तुम्हें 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 सारा गुसा आरे अभी नहीं कि अपटाने हमारे साथ क्या करेंगे बेना, ये आफ़त की पूरिया को आपने जाने का है नहीं दिया जब से घर में आई ये इसने बवाल मेचा रखा है ताकि वो हमारी आखों के सामने रहे आज उसकी वज़े से जो हमारा मानुमा है ना सिंदकी भर नहीं बुलेगे हमारी आखों के समने रहेगी तो सिस्का सिस्का के तडपा तडपा के सजा देंगे रोज बाहर इन सब दो टके के लोगों ने जो हमसे बाते कई हैं ना सब का हिसाब से देंगे अब तो हमें पूरा पिस्वास से कि आप जो जो बोली हैं उब आप कर कही रहेंगे लेकिन परले ही बताए कि इस बीना के बच्चे का करेंगे आपका अपने जो प्लान बनाया था अबू तो हो नहीं सकता तो कह अब बीना का बच्चा भी इस परिवार में हिस्सेधारी मांगेगा इस चायदात की खूटी कौडी भी देंग लेकि जो केसव और नीतरा की बच्चे को उसके मंजिल तक पहचाएंगे तो इसका बच्चा क्या चीज है उनको तो हम ढूंद के निकाले थे ये तो इसी चट के नीचे रहते हैं उच भी हो जाए इस पीना के बच्चे को तो हम इस दुनिया में आने नहीं तेंके कि ये वादा है हमारा तुमसे और चंदरा जब वादा करती है न उसे पूरा जरूर करती है तो हम लाएंगे तुम्हारे लिए चौजा के तयार हो जादू कर से भी अच्छा इंतसाम करेंगे मासूम श्रवनी का होसलों भरा सफर देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाए शिमारू उमंग करती है